सभी लोगों के साथ एक कॉमन प्रॉब्लम है जो सभी को फेस करनी पड़ रही होगी फ़िलहाल। वो प्रॉब्लम है फ्लो, दोबारा से उनका फ्लो नहीं बन पा रहा होगा। जो फ्लो में वो आज से थोड़े से दिन पहले जब पहले स्किल हुआ था उस टाइम पे जिस फ्लो में हर कोई लिख रहा था वो फ्लो नहीं बन पा रहा होगा, और हर कोई चाह रहा होगा कि कम से कम टाइम में उसी सेम फ्लो में किस तरीके से आया जाए। सो हम इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, हम बुक्स के बारे में डिस्कस करेंगे, mistakes कम कैसे हो और मैटर कैसे आएगा, हम ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे एक एक करके। सो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और इस डिस्कशन का हिस्सा बनिए और कमेंट्स करके आप अपनी क्वेरीज या अपने थॉट्स भी रख सकते हैं। सो, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं। अभी जो हमारा रीशेड्यूल हो गया है टेस्ट 25 और 26 को, ये 100% होने वाला है। अभी कुछ भी इसमें चेंज नहीं होगा बिकॉज एडमिट कार्ड आने स्टार्ट हो गए हैं। डब्ल्यू आर रीजन के तो एडमिट कार्ड स्टेटस जो होता है वो आ भी गया है, और जल्द ही और रीजन्स के भी जो सी टी स्टेटस वगैरह जो होते हैं वो आ जाएंगे एक एक करके। सो इस डेट को अपना कंफर्म डेट मान के चलिए, इस तारीख को स्किल होना ही होना है, हर हालत के अंदर होना है। सो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम डायरेक्ट डिस्कस करते हैं अपने मेन पॉइंट्स के ऊपर। सबसे पहला पॉइंट अपना फ्लो में कैसे आए दोबारा से उस सेम फ्लो में। जब हमने लास्ट टाइम स्किल दिया था 10 मार्च को, इंग्लिश वालों के लिए मैं बात करूंगा और हिंदी वालों के लिए मैं 16 फरवरी की बात करूंगा। भाई उसी सेम फ्लो में किस तरीके से आया जा सकता है। जब पहले एग्ज़ाम दिया तो बहुत अच्छा फ्लो था सभी का क्योंकि तैयारी थी, तो उसमें आने के लिए एक जो फटाफट जो सबसे अच्छा जो तरीका है, सबसे पहले वही सेम डिक्टेशंस जो आपने उस टाइम पे प्रैक्टिस की थी वो आपने कहीं ना कहीं लिखी होंगी, आपको पता होगा कि आपने कौन सी कौन सी डिक्टेशंस की हैं प्रैक्टिस। तो आप एक काम कीजिए, एक एक या दो दो बार वो सेम डिक्टेशंस, वो 15 से 20 डिक्टेशंस उठा लो या 15 डिक्टेशन उठा लो, और उन्हीं सेम डिक्टेशंस को आपको ना टाइप करना है ना उनको रीड करना है, कुछ नहीं करना, आप सिर्फ उनको लिखो स्पीड में। एक बार उसको 80 की स्पीड पे लिखो, फिर उसी को 100 की स्पीड पे लिखो, हो सके तो उसी को 120 या 125 की स्पीड पे लिखो। ऐसे 10-15 पुरानी डिक्टेशंस आप कर दो, आपका हाथ भी खुल जाएगा और आप दोबारा फ्लो में आ जाओगे। और उसके अलावा आपको फ्लो पकड़ने के लिए अच्छे से क्या करना है, आपको करनी है नई नई जो डिक्टेशंस हैं उनमें आपको रीड करना है, नई डिक्टेशन लिखनी है और उनको रीड करके किसी को सुनाना है और टाइप करनी है। दिन में 3 से 4 डिक्टेशन टाइप करनी है बिकॉज अभी बहुत कम टाइम है, ठीक है। इसके बारे में एक डिटेल्ड 10-12 दिन का एक डिटेल्ड प्लान की वीडियो मैं कल डाल दूंगा, तो आप वो भी देख सकते हैं।
सो फ्लो में ये आप चीज़ें कर लोगे तो आप फ्लो में जो आपकी पहले तैयारी थी आप उस फ्लो में आ जाओगे। और दूसरा जो क्वेश्चन है, अभी क्या है बच्चों का, सारों की ये दिक्कत है, हर किसी की ये दिक्कत है, ये मत सोचना आपकी खुद खुद की ये दिक्कत है, सभी के साथ क्या दिक्कत हो रही है। पहले मान लो किसी की 800 वर्ड्स में 20 mistakes आती होंगी या 40 mistakes आती होंगी, अभी सभी की 20 वाले की 40 मिस्टेक आ रही हैं, 40 वाले की 60 मिस्टेक आ रही हैं, सभी की ना mistakes बढ़ गई हैं बहुत ज़्यादा। क्यों? बीच में सबने steno छोड़ दी होगी, जो फ्लो में था जिसने कंटिन्यू की उसको तो कोई इशू नहीं आ रहा होगा, बट जिन लोगों ने steno छोड़ दी थी उनकी मिस्टेक्स अभी सच में बढ़ गई होंगी। तो उनको कम करने का एक ही तरीका है, जो मैंने फ्लो वाला तरीका बताया है, उस तरीके को जल्दी से जल्दी फॉलो कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा डिक्टेशंस रीड कीजिए। और दिन में मिनिमम चार डिक्टेशन आपको टाइप करनी है, उनकी mistakes की प्रैक्टिस करनी है। ये चीज़ अगर आप करते हैं, और सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, जन General Matter की, जनरल मैटर नहीं सॉरी, जो कॉमन वर्ड्स हैं, कॉमन वर्ड्स की डिक्टेशन करिए बहुत ज़्यादा। मैंने पाँच छः डिक्टेशन मेरे चैनल पे भी डाली हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। जो कॉमन वर्ड्स होते हैं वो आप अगर सही करेंगे तो आप बहुत हद तक अपनी mistakes को कम कर लेंगे। बिकॉज आप नोट करेंगे तो आप देखना अपने डिक्टेशन में जब आप टाइप करो या किसी को सुनाओ, बहुत सारी ऐसी गलतियां हैं जो बहुत ही कॉमन है, जिन जो वर्ड भी आपको आते हैं, आपको सब कुछ आता है, उसमें ना आपको कुछ सीखने की ज़रूरत है, वो बस हो जाती हैं mistakes. तो उसके लिए ना कॉमन वर्ड्स की प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। मैंने कॉमन वर्ड की डिक्टेशन डाली है, वो डिक्टेशन डेली प्रैक्टिस कीजिए और फ्लो के लिए जो जो मैंने बताया वो सारे काम करिए। तीन चार दिन अगर ये सारे काम कर दोगे ना, तीन चार दिन के अंदर पहले के जैसे माहौल में, मैक्सिमम कह रहा हूँ पाँच दिन के अंदर, चैलेंज दे रहा हूँ, पाँच दिन के अंदर पहले के जैसा फ्लो बन जाएगा। आप करके देख लो ये सारे काम ईमानदारी से। दिन में चार तो आपको टाइप करनी है, दो से तीन किसी को सुनाओ, और इनकी प्रैक्टिस भी करनी है बाद में, इनके वर्ड्स प्रैक्टिस करने हैं जो टाइप किए हैं इनकी, इनको लिख के भी देखना है, और जो पुरानी डिक्टेशंस जो आपने की हैं वो भी लिख के देखनी है। देखो दस बारह घंटे ना देने पड़ेंगे अभी, अगर दोबारा फ्लो जल्दी से गेन करना है ना, बीच में अगर छोड़ दी थी तो देने पड़ेंगे, इससे कम आप दोगे तो आपके लिए इश्यू हो सकता है, बिकॉज लास्ट टाइम में जाके स्ट्रेस भी बढ़ जाएगा और कोई भी चीज़ पहले जैसे कवर नहीं हो पाएगी। तीसरा जो मेन क्वेश्चन उठ के आ रहा है, मैटर किस टाइप का आने वाला है इस बार, मैटर कैसा आएगा, ये भी एक बहुत ही अपने आप में एक मेन क्वेश्चन है। तो देखो पक्का तो किसी को नहीं पता किस टाइप का मैटर आएगा। हम चाहते हैं इंग्लिश वाले केसी में से आ जाए, हिंदी वाले भी चाहते हैं उनका महोदय वाला मैटर आ जाए जो इजी वाला होता है, उनकी बुक्स वगैरह का मेरे को इतनी नॉलेज नहीं है। हम चाहते तो ये हैं कि ये वाले मैटर आए, ये आएंगे तो हम तो कर ही देंगे इनको, आज भी कोई पकड़ा देगा तो भी कर देंगे जिनकी तैयारी है। तो इनके लिए तो टेंशन लेनी बंद करो।
तैयारी करो सिर्फ और सिर्फ General Matter और प्रोग्रेसिव के हार्ड्स मैटर की। नॉर्मल dictation भी करो एक आधी, बट मैक्सिमम dictation आप प्रोग्रेसिव से करो या हार्ड मैटर के लिए प्रिपेयर होके जाओ। अगर आप यहीं से केसी के लिए प्रिपेयर होके चले गए और वहाँ पे आ गया ना, फिर आपके देख लो होश उड़ा देगा वो सिस्टम है पूरा जो। तो बढ़िया अपना मस्त बढ़िया से अपने हार्ड dictation के लिए रेडी होके जाओ और वहाँ पे जाके आप फोड़ दोगे dictation, आप आ जाओगे फ्लो में। रिलैक्स रहो एंड कॉन्फिडेंट रहना है। इससे अगली चीज़ बुक्स रिक्वायर्ड, इंग्लिश वालों के लिए बात करूँगा मैं इसमें। सबसे पहले आप कैलाश चंद्रा की कोई भी मैगजीन्स उठा सकते हैं, कोई भी सेम मैगजीन में से आपको नहीं करना है। प्रोग्रेसिव मैगजीन्स हैं उनकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं पाँच छः मंथ्स की, कोई भी रैंडम उठा के, ठीक है। इसके अलावा आप यूट्यूब से General Matter अलग अलग डेली दो dictation मिनिमम आप कोई General Matter की अलग अलग टॉपिक्स की उठा के कर सकते हैं। ये मैंने देखो तीन चीज़ें बताई हैं, ठीक है, तीन मैं दोबारा लिख देता हूँ, तीन चीज़ें बताई हैं, केसी, प्रोग्रेसिव मैगजीन और यूट्यूब। इसके अलावा कोई भी बुक कुछ भी नहीं चाहिए, ये चीज़ें इनफ से भी ज़्यादा हैं। सो इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं रहने वाला है। ये चीज़ें आप अपना पूरे दिलो दिमाग पूरे जी जान लगा के अच्छे से कीजिए, आपका सब कुछ कवर हो जाएगा। ए टू जेड चीज़ें आप अच्छे से कवर कर लोगे और आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप इन चीज़ों पे अपना पूरा फोकस रखिए, आपका सब कुछ अच्छा होगा और आप पॉजिटिव रहिए, आपके साथ कुछ भी बुरा नहीं होगा। पॉजिटिव माइंडसेट के साथ चलोगे, ये अपॉर्चुनिटी मान के चलिए इसको, और सब कुछ बढ़िया होता जाएगा। और आप, मैंने देखो साइड में कर रखे हैं, इस तरीके से आप लिख के किसी को सुना सकते हो। सुनाते टाइम जो भी चीज़ें गलत हो रही हैं उनको आप ऐसे किसी डिफरेंट पेन से ऐसे अंडरलाइन ऐसे करके mistakes काउंट कर सकते हो। और इससे क्या है, हाथों हाथ पता चल जाता है कि क्या मिस्टेक की है मैंने, कैसे गलत बनाया। ये हेल्पफुल होता है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे कभी ना कभी। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके लिए और भी आगे अच्छी अच्छी वीडियोज़ आने वाली हैं इससे रिलेटेड। सो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना बिल्कुल मत भूलना। एंड गुड लक दोस्तों, कोई भी क्वेरी हो आप कमेंट करके या Instagram पे मैसेज करके किसी भी टाइम मेरे से पूछ सकते हो। सो गुड लक दोस्तों।